दोस्तों, अगर आप 15 साल के या 20 साल के, 20-22 साल के होंगे तो आपने शायद Orkut का नाम नहीं सुना होगा, और अगर सुना होगा तो आपको मालूम है ही, Orkut जो है वो सबसे पहला social network था और अब उसका सक्सेसर जिसका नाम है Hello लॉन्च हो गया है। मैं आपको Hello के बारे में बताऊंगा और आप भी, अभी वो इंडिया में लॉन्च हुआ है तो आप भी कैसे उसे इस्तेमाल कर सकते हैं, देखते रहिए। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन पे याद से क्लिक कीजिएगा, आपको तुरंत नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। Orkut का जन्म हुआ था 1999, 1998, 1999 के दरमियान। That was the first social network, Facebook वगैरह आने से बहुत साल पहले। इंडियन लोगों को Orkut बहुत ज़्यादा पसंद था। इनफैक्ट Orkut के यूजर्स सबसे ज़्यादा ये दो कंट्री में थे। लेकिन फेसबुक, उसके बाद में गूगल प्लस, ट्विटर, ये सब आने के बाद Orkut की ज़िंदगी ख़त्म हो गई। बेसिकली लोग इस्तेमाल नहीं करते क्योंकि वो वेब 1.0 के एरा का social network था, एकदम प्लेन सिंपल ब्लैंड, ज़्यादा फीचर्स नहीं थे, but it was a good social network and it was used by Indians. उसके जो फाउंडर हैं, जिनका नाम भी Orkut Büyükkökten है, बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, तो ये जो है इन्होंने अभी उसका जो सक्सेसर है Orkut का, Hello नाम का एक social network लॉन्च किया है। और ये जो social network है वो Interest based social network है। जी हाँ, मुझे मालूम है आप कहेंगे और एक social network क्यों चाहिए, इतने सारे हैं, गूगल प्लस है, फेसबुक है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, एंड उसके साथ व्हाट्सएप, फेसबुक मैसेंजर, वो भी सब है, तो और क्यों? लेकिन Hello Social network जो है वो थोड़ा अलग है, वो इंटरेस्ट बेस्ड है। मतलब आपको अगर किसी चीज़ में इंटरेस्ट हो, समझो आपको कार्स में इंटरेस्ट होगा, या आपको इंटरनेट में इंटरेस्ट होगा, या आप गीक, टेक्नोलॉजी गीक होंगे, या आपको बॉलीवुड में इंटरेस्ट होगा, या आपको सिंगिंग डांसिंग में इंटरेस्ट होगा, तो ये सब आपके जो पांच इंटरेस्ट हैं वो आप सबसे पहले जब रजिस्टर करते हैं तो आप चूज़ करेंगे। एक बार आप चूज़ करने के बाद आपको वो इंटरेस्ट बेस्ड लोग, आपके जो इंटरेस्ट के लोग हैं वो साथ में आएंगे, एंड then social gathering या सोशल गपशप आप उधर कर सकते हैं। ये जो Hello है प्राइमरीली मोबाइल ऐप है, एक लास्ट ईयर लॉन्च हुआ था बहुत सारे कंट्रीज़ में, एक 8-9 कंट्रीज़ में लॉन्च हुआ था। येस्टरडे मतलब लास्ट वीक, एक दो दिन पहले ये इंडिया में भी लॉन्च हो गया है। मतलब आप अभी उसका जो ऐप है वो डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे रहा हूँ उसके मोबाइल ऐप की, उसके वेबसाइट की, आप ज़रूर जाइए, रजिस्टर कीजिए। और अगर आपको अच्छा लगता है तो मेरा नाम भी सर्च कीजिए, मैंने, मैं भी उसके ऊपर आ गया हूँ अब। अ, मेरे इनिशियल थॉट्स ऐसे हैं कि अच्छा है अभी तक, लेकिन बहुत सारे बग्स हैं, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लगता है क्योंकि सबसे पहले तो आपको इमीडिएटली चालू नहीं हो सकते हैं, आप रजिस्ट्रेशन करना होगा, आपको आपका नाम, बर्थ डेट, आप मेल फीमेल हैं, वो सब आपको डालना होगा। उसके बाद में आपको आपका फ़ोटो अपलोड करना होगा, आपके इंटरेस्ट्स चूज़ करने होंगे। इंटरेस्ट, बहुत सारे इंटरेस्ट उन्होंने कम से कम 70-80 इंटरेस्ट डाले हुए हैं, तो आपको उसमें से पांच इंटरेस्ट चूज़ करने हैं। आपने वो चूज़ करने के बाद आपको वॉल आएगी, जैसे फेसबुक पे आपका जो मेन टाइमलाइन होता है वैसे ही आएगा। आप लोगों को इनवाइट कर सकते हैं। बहुत सारे दूसरे अलग-अलग फीचर्स हैं उसमें, बहुत सारे बेल्स एंड विसल्स हैं। मैंने अभी तक पूरी तरह से देखा नहीं है, लेकिन एक बात तो है, अभी सब एक्सप्लोर कर रहे हैं। बहुत सारे जो पोस्ट्स मैंने देखे वो यही देखे कि this is my first post on Hello. तो ऐसा आप भी देखिए कैसे आपको लगता है, धीरे-धीरे उसका कम्युनिटी बढ़ेगा। मेरे हिसाब से ठीक है, बहुत सारा उनको अच्छा उसमें फीचर्स लाने पड़ेंगे, थोड़ा मार्केटिंग भी करना पड़ेगा, उसके सिवा थोड़ा मुश्किल है क्योंकि आजकल लोग फेसबुक ट्विटर वगैरह छोड़ते नहीं है। फेसबुक ट्विटर व्हाट्सएप पे सब आपका सोशल हो जाता है जितना आपको करना है। तो एक नया social network बहुत इतना लेट लॉन्च करना, ये थोड़ा शायद उनको फेमस होने में थोड़ा टाइम लगेगा। आप हमें कमेंट्स में बताइए आपको कैसे लगता है। आप रजिस्टर हो जाइए, देखिए, थोड़ा ब्राउज़ कीजिए उसको, आपको क्या लगता है हमें बताइए। अगर आपको कोई सवाल है तो ज़रूर पूछिएगा। अगले वीडियो तक के लिए।